तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे ohm's law. तो ohm's law हम लोग का वोल्टेज और करंट के बीच में रिलेशन बताता है। वोल्टेज और करंट के बीच में रिलेशन बताता है। मतलब ये कहता है कि अगर फिजिकल कंडीशन किसी भी रजिस्टर का, अगर such as temperature, pressure, strain, मतलब तनाव कितना हो रहा है, remains constant, then the potential difference एक अप्लाइड क्या है, applied across it is directly proportional to the current flowing through it. मतलब ये कह रहा है डायरेक्टली कि कोई भी एक रजिस्टर है या फिर कोई एक मटेरियल है, उस पर जितना ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस लगाओगे उतना ज़्यादा करंट वो उसमें से बहेगा। अगर उसका फिजिकल कंडीशन, बाकी चिट्ठी बाद में पढ़ लेना, जाओ, ठीक है। तो, तो क्या हुआ, कहाँ थे, हाँ, across the resistor direct proportional to current flowing through it. तो चलिए इसको पहले हम लोग समझते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि किसी भी मटेरियल में इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन है, आ गया। तो हम लोग इसको रजिस्टर को हम लोग बैटरी से कनेक्ट कर रहे हैं, तो बैटरी से कनेक्ट करेंगे तो बैटरी में एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और नेगेटिव टर्मिनल भी होता है। तो पॉजिटिव टर्मिनल में क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, और नेगेटिव टर्मिनल में नेगेटिव चार्ज होता है। तो, तो ये क्या इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे सब, इलेक्ट्रॉन आएँगे सब इधर पॉजिटिव साइड, और क्या होगा, तो जैसा हम लोग जानते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन इधर आएगा और जिस तरह जिस तरह हम लोग बैटरी को बढ़ाएँगे तो ये पॉजिटिव जो चार्ज है उतने ज़्यादा यहाँ पे और बढ़ेंगे सब, क्योंकि अगर पोटेंशियल बढ़ रहा है तो दोनों साइड जो चार्जेस हैं उधर बढ़ेंगे सब। इतना क्लियर होना चाहिए। और हम लोग हम लोग पहले जान लेते हैं कि जो करंट का डायरेक्शन होता है, इलेक्ट्रॉन तो इधर पॉजिटिव के साइड जाएगा, लेकिन हम लोग पुराने समय से हम लोग जब इलेक्ट्रॉन नहीं जानते थे कि इलेक्ट्रॉन होता क्या चीज़ है, तो हम लोग सोचते थे कि पॉजिटिव ये जो करंट है वो पॉजिटिव टर्मिनल से बहता है। तो हम लोग जो करंट का डायरेक्शन है, करंट का वो इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन के उल्टे लेते हैं। मतलब कि अगर इलेक्ट्रॉन इधर बह रहा है तो करंट हम लोग का इस साइड जाएगा, उसके अपोजिट साइड। तो जैसे जैसे हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाएँगे तो वैसे वैसे जो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं force due to electric field, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड एक टाइप का बनता है, इसी की वजह से यहाँ पे इस पे फोर्स लगता है इलेक्ट्रॉन पे। तो ज़्यादा गहराई में अभी नहीं जाएँगे, पहले जाने थे बस कि इलेक्ट्रिक फील्ड लगता है इस पर, और उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इस पर एक फोर्स लगता है। तो जैसे जैसे हम लोग करंट बढ़ा, वोल्टेज बढ़ाएँगे वैसे वैसे करंट भी बढ़ेगा। तो हम लोग इसको प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को हटाएँगे तो सॉरी, हाँ ठीक है, तो हम लोग को किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करें करना पड़ेगा। तो हम लोग आर से ले लेते हैं, आर ले लेते हैं, उसी को हम लोग रेजिस्टेंस बोलते हैं। अब मैं इसको लिख सकता हूँ, मान लो मैं इसको चेंज इन वोल्टेज, ये चीज़ किसी भी, किसी भी सब्सटेंस के लिए कांस्टेंट होती है, मैं चेंज इन वोल्टेज ले रहा हूँ तो चेंज इन करंट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस कांस्टेंट है। तो इस तरह मैं ये कह सकता हूँ कि जितना, ये भी ohm's law ही है, तो जितना ज़्यादा चेंज इन वोल्टेज उतना ज़्यादा चेंज इन करंट। मतलब रेजिस्टेंस क्या होता है? रेजिस्टेंस होता है हम लोग का change in voltage per unit change in current, change in voltage per unit change in current, तो हम लोग का रेजिस्टेंस ये होता है। जब ohm's law में जब graph बनाया गया, देखा गया कि क्या क्या वेरिएशन हो रहा है, क्या क्या वेरिएशन हो रहा है वोल्टेज और करंट में, मतलब ग्राफिकली देखा गया, तो हम लोग को कुछ इस टाइप का मिला। मैं इस टाइप का यहाँ पर graph बना रहा हूँ। तो, तो ये आई वर्सेस क्या, वी वर्सेस आई का graph है, वी और आई का graph है। तो जब हम लोग यहाँ पे इसका graph बनाए तो हम लोग को कुछ करंट के लिए, मान लो यहाँ पर वोल्टेज में डाला कुछ तो करंट मिला कुछ, उसी तरह यहाँ पर वोल्टेज डाला कुछ तो करंट मिला कुछ, इसी तरह हम लोग ड्रॉ कर दिए वी और आई का graph. मतलब कि कुछ वी के लिए हम लोग आई को नोट कर लिए, मतलब यहाँ पर वोल्ट मीटर लगा दिए कि यहाँ पर वोल्ट मीटर लगा दिए, वोल्ट मीटर, और यहाँ पर एम मीटर लगा दिए। एम मीटर क्या करता है? एम मीटर हम लोग का करंट नापता है, और जो वोल्ट मीटर होता है वो हम लोग का वोल्टेज नापता है। और वोल्ट मीटर हमेशा क्या पैरेलल में लगता है, ये सब बाद में हम लोग जानेंगे। मतलब ये वायर, वायर के, वायर में लगता है और ये जो जहाँ का निकालना होता है उसके पैरेलल में लगता है। तो अगर मैं इसका जो लाइन ड्रॉ करूँगा यहाँ पे, वो कैसा मिलेगा? स्ट्रेट लाइन लगभग मिलेगा। तो इससे हम लोग का ohm's law prove होता है कि हम लोग का जो स्ट्रेट लाइन मिला है, ठीक है। तो अब रेजिस्टेंस हम लोग कैसे निकाल सकते हैं? अगर मान लो मैं graph इसका बना दिया तो इसका मैं रेजिस्टेंस कैसे निकालूंगा? तो रेजिस्टेंस निकालने का एक और तरीका है ग्राफिकली। ग्राफिकली हम लोग निकाल सकते हैं कैसे? तो यहाँ पर आर दिख रहा है, change in voltage per unit change in current. तो अगर मैं यहाँ पर चेंज इन करंट निकाल दिया, किसी भी सेक्शन को ले लिया यहाँ से यहाँ तक, तो ये डेल्टा आई हो जाएगा, डेल्टा आई हो गया। और इसी के करस्पॉन्डिंग जो हम लोग को वोल्टेज है, मतलब कि यहाँ पर वोल्टेज है, इस वोल्टेज के लिए हम लोग को क्या करंट मिल रहा है वो ले लेंगे। और इसी तरह यहाँ पर इस वोल्टेज के लिए क्या करंट मिल रहा है वो ले लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक change in voltage, change in current निकालेंगे डेल्टा आई। उसी तरह यहाँ पर चेंज इन, यहाँ से यहाँ तक चेंज इन क्या होगा, चेंज इन वोल्टेज होगा ना, चेंज इन वोल्टेज, ठीक है। उसी तरह यहाँ से यहाँ तक चेंज इन करंट होगा।
तो ohm's law के ग्राफ में हम लोग को चेंज वोल्टेज मिल गया, चेंज करंट मिल गया, तो यहाँ से हम लोग को रेजिस्टेंस मिल जाएगा। हम लोग कर देंगे delta V by delta I. अब अब ये भी हो सकता है कि हम लोग को ये ये रीडिंग ना दिया हो, मतलब कि अगर दिया रहेगा यहाँ पर टू दिया रहेगा, यहाँ पर थ्री दिया रहेगा, यहाँ पर मान लो एक दिया रहेगा, यहाँ पर दो दिया रहेगा, तब तो हम लोग डेल्टा आई निकाल देंगे। डेल्टा आई यहाँ पर वन हो जाएगा और डेल्टा आई यहाँ पर भी वन हो जाएगा, तो हम लोग का रेजिस्टेंस क्या होगा, देखो डेल्टा आई वन हो जाएगा, टू माइनस वन, यहाँ पर थ्री माइनस टू वन, तो क्या होगा, R is equal to one by one, मतलब वन ओम। तो हम लोग का ये रेजिस्टेंस हो गया। अगर मान लो ये ये वैल्यू दिया ही नहीं और बोल दिया कि ये हम लोग का एंगल कुछ बना रहा है, कुछ एंगल मान लो 45 डिग्री बना रहा है, अब कैसे पता करोगे कि क्या रेजिस्टेंस है, तब तो दिमाग दिमाग उड़ जाएगा। तो वो तो हम लोग कुछ और सोचते हैं। अगर हम लोग ट्रिग्नोमेट्री पढ़े होंगे तो ट्रिग्नोमेट्री में कुछ टर्म होता है टेन थीटा। टेन थीटा क्या होता है, किसी भी ट्रायंगल में टेन थीटा उसको वो डिफाइन होता है, जैसे कि यहाँ कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल होना चाहिए, तो राइट एंगल ट्रायंगल में मान लेते हैं कोई एंगल थीटा ले लेते हैं, ये थीटा एंगल है, तो तो थीटा एंगल है, तो थीटा एंगल के आगे कौन सा एंगल है, सॉरी थीटा के आगे, थीटा के आगे क्या कौन सा लाइन है, तो थीटा के आगे ये वाली लाइन है, तो इसको मैं परपेंडिकुलर बोल दूंगा, और ये हाइपोटेनस हो जाएगा क्योंकि ये वाला बड़ा वाला है, सबसे बड़ा वाला है, उसी तरह ये वाला बेस हो जाएगा। तो तो अब हो गया। टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, इतना ध्यान रखना है, टेन थीटा होता है P by B, P by B, P by B, tan theta होता है पी बाई बी। यहाँ तक क्लियर है। टेन थीटा हम लोग क्या बोलते हैं, perpendicular by base, tan theta define होता है। मतलब कि अगर मैं बेस कांस्टेंट रख दूं, इसको बढ़ाते जाऊंगा तो टेन थीटा भी बढ़ते जाएगा, इस तरह समझ सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। तो उसी तरह यहाँ पर भी हम लोग को देखने को कुछ मिल रहा है। अगर मैं ये एंगल थीटा ले ले रहा हूँ तो ये वाला भी थीटा होगा, क्यों? तो तो टेन थीटा मैं सोच रहा हूँ, टेन थीटा, इसका टेन थीटा क्या होगा, अगर ये ट्रायंगल, अगर ये ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल है, ये वाले ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल मैं ले रहा हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो इसमें परपेंडिकुलर कौन सा होगा, इसके आगे वाला साइड होगा डेल्टा we, और बेस कौन सा होगा, ये अगर हाइपोटेनस हो गया तो ये वाला बेस होगा, तो डेल्टा आई हो गया। तो tan theta is equal to delta V by delta I. Delta V by delta I क्या है, delta V by delta I R है, तो आर ले लेते हैं, इज इक्वल टू आर हो गया। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि tan theta is equal to resistance. ये तो बहुत ही बढ़िया ट्रिक है कि अगर हम लोग को कोई अगर ग्राफ दे दिया है we by आई का, तो हम लोग सिंपली अगर उसका एंगल हम लोग पता कर लें कि वो पॉजिटिव डायरेक्शन से, मतलब कि ये एक्स एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है, तो हम लोग सिंपली हम लोग बोल सकते हैं उसका रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं। किसी को भी हम लोग रेजिस्टेंस बता देंगे बस एंगल पता करके।
अगर बोल दिया, इस तरह दे दिया, कोई ग्राफ दे दिया, ये आई दे दिया और ये वी दे दिया, देखो यहाँ पर आई होना चाहिए और ये वी होना चाहिए, तब वो रेजिस्टेंस बताएगा। अगर उल्टा कर दोगे तो तब कुछ और बताएगा, उल्टा कर दोगे तो ये वाला पलट जाएगा, वो बाद में देखा जाएगा अभी। तो पलट जाएगा तो मान लेते हैं ये थर्टी डिग्री बना दिया, थर्टी डिग्री बनाएगा तब क्या होगा? देखो थर्टी डिग्री बनाएगा मतलब टेन थीटा क्या होगा, टेन थीटा होगा थर्टी डिग्री, रेजिस्टेंस हम लोग का ये हो जाएगा टेन थीटा थर्टी डिग्री। अगर तुमको याद है तो वैल्यू रख सकते हो, अगर नहीं याद है तो यहीं पर छोड़ देना, आगे ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ लोगे तो याद हो जाएगा सब कुछ। उसी तरह टेन फोर्टी फाइव डिग्री दे दिया, देखो मैं यहाँ से ही निकाल दूँगा टेन फोर्टी फाइव डिग्री, अगर ये वाला फोर्टी फाइव डिग्री दे दिया तो क्या होगा resistance tan forty five degree, और टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू मुझको पता है वन ओम, वन होता है तो वन ओम हो जाएगा। तो इस तरह भी निकाला जा सकता है। अगर मैं स्लोप बढ़ा रहा हूँ, मतलब कि जो एंगल है, ये जो एंगल जो बना रहा है, ये ये वाली लाइन जो बन रही है उसका एंगल बना बढ़ा रहा हूँ पॉजिटिव डायरेक्शन से, तब क्या होगा? तब तब ये होगा, तब रेजिस्टेंस बढ़ेगा। जितना ज़्यादा स्लोप बढ़ाओगे, ये जो एंगल बढ़ाओगे, उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस बढ़ेगा। मतलब कि अगर ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है, तो रेजिस्टेंस किसका ज़्यादा होगा? किसका ज़्यादा होगा? आर थ्री का ज़्यादा होगा, उसके बाद are to का होगा, उसके बाद आर वन का होगा, क्योंकि आर थ्री वाला जो लाइन है वो सबसे ज़्यादा एंगल बना रहा है, उसके बाद are to वाला बना रहा है, उसके बाद आर वन वाला बना रहा है। तो ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। एक चीज़ बस बताना चाहता हूँ कि ये ohm's law है, ohm's law हाई वोल्टेज पे वो वैलिड नहीं है। कैसे वैलिड नहीं है? क्योंकि क्योंकि जब हम लोग हाई वोल्टेज पे जाते हैं पहले तो शुरू में खूब स्ट्रेट रहता है, उसके बाद जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ाने जाते हैं तो ohm's law ohm's law इस तरह हो जाता है कुछ। तो अब ये क्या है? ये है कि अब ohm's law नहीं फॉलो कर रहा है। जैसे जैसे हम लोग वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, जैसे जैसे हम लोग वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं, वैसे वैसे करंट तो नहीं मिल रहा है। वोल्टेज को इतना सा बढ़ा दिए, वोल्टेज को इतना सा बढ़ा दिए तो करंट इतना ज़्यादा मिल गया। तो यहाँ पे ohm's law नहीं फॉलो करता है हाई वोल्टेज पे। और कुछ मटेरियल्स भी होते हैं जैसे semi conductors, semi conductor type का मटेरियल होता है, वो भी ohm's law नहीं फॉलो करता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही।